और ये कपड़ा जो है ना, इसमें खून लगा हुआ है और ये कपड़ा फटा हुआ कपड़ा है। और दोस्तों ये जो कपड़ा फटा हुआ है, ये यहाँ का कानून व्यवस्था फटा हुआ है दोस्तों। और ये सारा कपड़ा उस दिन का है जब इन लोगों को सड़क पे उल्टा उल्टा के दो लड़का, दो उचक्का, दो आवारा का कपड़ा फाड़ फाड़ के इसकी असमत को रौंद रहा था दोस्तों। नमस्ते दोस्तों, नीतीश कुमार जी के क्रांतिकारी शराबबंदी कानून के बाद अवैध कमाई के नशे में डूबा हुआ पूरा सिंघिया थाना का एक एएसआई मनोज कुमार चौधरी जब सिंघिया में एक नाबालिग बच्ची के साथ बलात्कार करता है, उसके बाद पूरे सिंघिया थाना क्षेत्र की बच्चियों में एक खौफ छा जाता है। और उसके बाद भी जब इन तीनों बच्चियों के साथ छेड़खानी की जाती है, इसके साथ मारपीट की जाती है, कपड़ा फाड़ा जाता है और इसके सीने पे चढ़ के गुंडे लात से हुमच देते हैं, उसके बाद जब ये डरते डरते सिंघिया थाना पे पहुंचती है और बोलती है कि सर देखिए हमारे कलेजा पे चढ़ के हुमच के हमको मारा गया है, हमारे साथ छेड़खानी हुई है, तो कितनी बेशर्मी से भुवन कुमार कुर्सी पर बैठ करके प्रमोद प्रेमी यादव का अश्लील भोजपुरी गाना सुन रहे हैं।
हमें कलेजा पे चढ़ के वो जो अब्बू सहले हैं छोटू, दोनों पैर चढ़ के कलेजा से अभी कुछ जोर से बोलते हैं तो उसमें दर्द होने लगता है। जब कुछ हो जाएगा तब आप लोग एक्शन लीजिएगा, इसका मतलब है। अभी एक्शन नहीं ले रहा है, जब किसी को कुछ होगा तो एक्शन लीजिएगा।
दोस्तों ये लोग गिड़गिड़ा रही है सर सर सर, लेकिन उनको भोजपुरी गाना सुनने से फुर्सत नहीं है दोस्तों। थोड़ी देर के बाद वहां पर एक अधिकारी आते हैं उपेंद्र कुमार, और जब ये बच्चियां उनके पास गुहार लगाती है तो इसके पेटिशन को फाड़ करके इसके मुंह पर फेंक दिया जाता है दोस्तों। और ऐसा क्यों ना करे दोस्तों, क्योंकि ये जो तस्वीर देख रहे हैं इसमें सिंघिया के थाना प्रभारी कृष्णकांत मंडल जी हैं, जो ऐसे ऐसे लोगों के साथ फोटो खिंचवा के गौरवान्वित महसूस करते हैं। अरे सर, कभी किसी सम्मानित व्यक्ति के साथ, किसी सामाजिक व्यक्ति के साथ, किसी शिक्षित व्यक्ति के साथ, किसी सभ्य व्यक्ति के साथ भी तस्वीरें खिंचवा लेते और इस तरह से सम्मानित महसूस करते तो अच्छा लगता। सर ये तीन बच्चियां हैं हमारे साथ, ये लोग मुस्लिम परिवार से, और इन लोगों के साथ छेड़छाड़ की घटना होती है बराबर। इनको देख करके गाना बजाया जाता है, फोटो खींचा जाता है, दुपट्टा खींचा जाता है दोस्तों। लेकिन दोस्तों एक महीना तक दौड़ने के बाद इसके पेटिशन को फाड़ करके उपेंद्र कुमार इसके मुंह पर फेंक देते हैं, क्योंकि दूसरा पार्टी जो है उपेंद्र कुमार को मोटी रकम दे देता है।
लो। हो क्या दिक्कत है?
दोस्तों एक महीना तक ये लोग सिंघिया थाना दौड़ते हैं, बाद में रोसड़ा डीएसपी मदद करते हैं इन लोगों की, जिसके बाद इन लोगों का केस दर्ज होता है।
हो गया?
लेकिन दोस्तों जो केस दर्ज होता है वहां से इन लोगों की नई
हेलो।
हाँ हेलो नमस्ते सर।
मुसीबत शुरू हो जाती है, क्योंकि दोस्तों केस दर्ज होने के बाद इनके अपराधियों की गिरफ्तारी तो नहीं होती है,
नमस्ते। अरे वहाँ जाएगी इंस्पेक्टर साहब कल आए थे ना।
हाँ।
लेकिन इस केस के आईओ उपेंद्र कुमार उन अपराधियों से, उस छेड़छाड़ करने वाले लड़कों से पैसा खा करके उल्टे इन्हीं लोगों पे झूठा केस कर देते हैं।
वहाँ जाएगी तो हम उनसे कहे हैं कि सर वो पहले ये लोग केस किया था वही के विरोध में ये लोग केस कर दिया है लोग सर झूठ मूठ का केस है लोग उनसे हम हिंट कर दिए।
और देखिए कितनी बेशर्मी से इस लड़की को
अच्छा।
लेकिन तू लोग जाके भेंट करेगी तब ना मान लो कि नहीं भेंट करेगी तो कुछ नहीं ऐसे भेंट करोगी अपना दुखड़ा रहोगी तो फल्स कर सकते हैं।
फोन पे उपेंद्र कुमार कह रहे हैं कि हमको पता है कि तुमको फंसाने के लिए ये सब केस किया।
नमस्ते सर।
नमस्ते। अरे वहाँ जाएगी इंस्पेक्टर साहब कल आए थे ना।
हाँ।
वहाँ जाएगी तो हम उनसे कहे हैं कि सर वो पहले ये लोग केस किया था वही के विरोध में ये लोग केस कर दिया है लोग सर झूठ मूठ का केस है लोग उनसे हम हिंट कर दिए हैं।
अच्छा।
लेकिन तू लोग जाके भेंट करेगी तब ना मान लो कि नहीं भेंट करेगी तो कुछ नहीं ऐसे भेंट करोगी अपना दुखड़ा रहोगी तो फल्स कर सकते हैं।
तो भैया जब आपको पता है तो केस काहे दर्ज कर लिए? और रोसड़ा के इंस्पेक्टर को शर्म आना चाहिए जो पैसा खा करके झूठा इन्वेस्टिगेशन करते हैं, सुपरविजन करते हैं। दोस्तों एक महीना पहले ये लोग केस दर्ज करवाती है, एक महीना के बाद झूठा केस दर्ज होता है, झूठा केस में सारी प्रक्रिया हो जाती है, लेकिन इनके सच्चे केस में दोस्तों कोई प्रक्रिया नहीं होती है। जानते हैं क्यों? क्योंकि जो लोग छेड़खानी कर रहा था ना, थाना में जा करके मोटा रकम रिश्वत वाला पहुंचा दिया। हमारे साथ बचिया हैं, पूरा मामला इन्हीं से समझते हैं कि कब क्या और कैसे हुआ था। आप ही थाना में थी ना जो वीडियो में बोल रही हैं?
जी हाँ, हाँ, हम ही नरगिस परवीन।
क्या नाम है आपका? नरगिस नाम है आपका?
जी, नरगिस परवीन।
हम्म? थाना पे गए और आप बोल रहे थे कि कलेजा पे चढ़ के मारा है, छेड़खानी किया है, तो वहां पे भुवन कुमार बैठे हुए थे, वो गाना सुन रहे थे।
जी, वो अस, मतलब भोजपुरी गाना सुन रहे थे, हम कहे जा रहे थे वहाँ पे, लेकिन मेरा कोई सुनवाई हो ही नहीं रहा था।
हम्म।
बार बार कह रहे थे, चिल्ला चिल्ला के बोल रहे थे, फिर भी हम लोग का कोई सुनवाई नहीं हो रहा था।
बहुत देर, एक दो घंटा से बोल रही थी, लेकिन एक दो घंटा तक वो भोजपुरी गाना देखते रहे कुर्सी पर।
हाँ, लगभग डेढ़ दो घंटा देखते रहे, फिर भी हम लोग का एक शब्द भी नहीं सुने। उसके बाद जब उपेंद्र कुमार आए, मेरा वो जो लिख के दिए थे एप्लीकेशन, वो भी फाड़ के मेरे मुंह पे फेंक दिए।
हम्म।
फिर भी
लो।
तुम्हारे मुंह पे फेंक दिए थे ना?
हाँ, मेरे मुंह पे
हाँ, इसीलिए कि तुम लोग पूछ रही थी कि सर कार्रवाई काहे नहीं किए, कार्रवाई काहे नहीं किए,
क्या दिक्कत है?
जी हाँ।
हाँ, इसीलिए गुस्सा में तुम्हारे मुंह पे पिटीशन फाड़ के फेंक दिए।
हो गया?
जी जी।
दोस्तों जो ये आरोप लगा रही वो सत्य है, क्योंकि इसका वीडियो भी बन रहा था, क्योंकि महीनों से इन लोगों को दोहराया जा रहा था। बाद में डीएसपी साहब मदद किए थे, डीएसपी साहब मदद किए थे।
हाँ, वो जब वीडियो देखे ना, जब जाके हम लोग का मदद किया, उसके बाद एफआईआर दर्ज हुआ हम लोग का।
थाना पे वो बोले थे कि लड़की से संपर्क करके एफआईआर दर्ज करवाओ।
जी जी।
हाँ? हम्म? क्या घटना हुआ था और कौन फोटो खींच रहा था, क्या हुआ था पूरा बात?
मेरा घर सिवैया है, थाना सिंघिया, जिला समस्तीपुर की रहने वाली हूँ।
हम्म।
वहाँ जब मतलब वो मेरे घर के बगल में ही उसका घर है, तो वो जो अपने घर पे अश्लील भोजपुरी गाना बजा रहा था।
क्या कौन बजा रहा था?
अबू शहले शरीफ मोहम्मद शगीर।
उसके पिताजी का क्या सिवैया का ही है?
मोहम्मद कारी। जी सिवैया का ही
मतलब तुम लोग को देख के अश्लील भोजपुरी गाना बजाता था?
हाँ, भोज गाना बजा रहा था उससे कोई फर्क नहीं पड़ा था लेकिन हम लोग का वीडियो भी साथ में बना रहा था।
अच्छा। वीडियो बना रहा
हाँ वीडियो बना रहा था। जब हम लोग उससे बोले मना किए तो वो लड़ाई झगड़ा हाँ सब हम लोग सब वहीं पे आँगन है हम लोग का तो हम लोग तो रहेंगे ही आँगन में ही।
तुम्हारी बहन सबका भी वीडियो बना ऊपर से नीचे का वीडियो बना
हाँ पूरे वीडियो बना रहा था।
अच्छा उसके छत पर से तुम्हारा आँगन दिखता है?
हाँ पूरे दिखता है सटा के ये पूरे पास में
अच्छा मतलब ऊपर से छत पर से वीडियो बनाता रहता है।
हाँ वीडियो बनाता रहता है। जब हम लोग उससे पूछे कि क्यों भाई हम लोग क्या ऐसा किए जो तुम लोग हम लोग के साथ ऐसा कर रहा है क्यों
रिश्ता में अगर देखा जाए तो भाई लग सकता है।
हाँ भाई लग सकता है।
हाँ, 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 तो क्या बोला वीडियो बना
जब वो बोले तो बोला क्या कि अभी क्या कर रहा है जब नहाओगी जब है ना वहाँ पे रहोगी तो एकदम विदाउट में वीडियो बनाएँगे।
जब बाथरूम जाओगी फिर भी
हाँ फिर भी बनाएँगे वीडियो।
अच्छा।
जब भी जा जब जाके वो सब जो है ना हम लोग विरोध किए तो वो सब मिल के मारपीट करने लगा।
हाँ।
जब उधर से फिर हम उस समय फिर शांत हो गया जो थोड़ा बहुत हो के शांत हो गया। जब हम अपने भाभी के पास गए भाभी के यहाँ से लगभग चार बज रहा था तो हम वहाँ से आ रहे थे तो मेरा हाथ पकड़ के अब्बू शहले शरीफ और मोहम्मद हाँ सड़क पर से खींच अबू शहले शरीफ मोहम्मद शगीर और उसके बाद मोहम्मद हम नहीं हम उस समय अकेले थे।
सड़क पर से खींच कौन कौन खींचा था? तुम अकेले थी बहन लोग भी थी? हाथ पकड़ के खींच लिया
जी हाँ वो जब हाथ पकड़ के खींचा तो वहाँ पे जो है ना हम चिल्लाएँ जब तक मेरी मम्मी लोग आई तब तक वो मेरा कपड़ा उपड़ा फाड़ रहा था।
अच्छा।
उसके बाद भी फिर जब मम्मी लोग आ गई जब तक तो वो जब तक दो तीन लड़का मिल के मेरे साथ मतलब गलत करने की कोशिश कर रहा था।
कौन कौन था?
अब्बू शैले शरीफ मोहम्मद शगीर मोहम्मद जी छेड़खानी करने के प्रयास कर रहा था।
छेड़खानी करने का प्रयास सीसीटीवी में भी ये
हाँ सीसीटीवी में भी आया मेरे पास इसका वीडियो भी है।
वीडियो है फिर भी कार्रवाई
फिर भी हम दिखाए भी हैं फिर भी हम लोग का कोई सुनवाई कोई कार्रवाई नहीं हुआ।
अच्छा उसके बाद फिर क्या हुआ?
उसके बाद हम लोग जो था वहाँ पे उसकी फैमिली लोग भी आई उसके बाद हम लोग के साथ मारपीट दिखाने के वजह से मारपीट करने लगी। उसके बाद हम लोग गए एफआईआर दर्ज करवाने तो वो बोला कि पहले इलाज करवा के आओ। जब हम लोग वहाँ अस्पताल सिंघिया अस्पताल में गए तो वहाँ से जब कलेजा पे चढ़ के जो हुमचा था अब्बू शैले शरीफ तो हम लोग को जो है ना वहाँ Darbhanga D M C H refer कर दिया गया। वहाँ से दो दिन के बाद हम लोग आए। उसके बाद हम लोग थाना पे गए तो एफआईआर दर्ज हम लोग का हो ही नहीं रहा था। तब तक तो वो सब घूस दे ही दिया था। वो उसको जो है ना मतलब बड़ा बड़ा आदमी से संपर्क है गुंडा लोग से संपर्क है जिससे हम लोग के साथ मतलब कोई इंसाफ अभी तक नहीं हुआ है। उसके बाद हम लोग जो है ना दौड़ते रहे एक महीना तक वो बार बार बुलाता रहा दौड़ता रहा हम लोग दौड़ते रहे बुलाता रहा हम लोग दौड़ते रहे फिर भी हम लोग के साथ कोई एक्शन नहीं लिया गया। जब जाके यहाँ हम लोग यहाँ डीएसपी के पास रोसड़ा आए तब जाके दो बार आए एक बार तो मिले नहीं दूसरी बार आए जब जाके मिले तो वो वीडियो देखें। फ़र्स्ट बोले कि तुम्हारा केस हो गया है। सेकंड नंबर में जब वो बोले बोले कि नहीं हम लोग का केस नहीं हुआ वो झूठ बोल रहे हैं तो फ़ोन करके हम लोग के सामने में वो पूछे तो वो बोला कि सर ये तो बहुत बड़ा मामला है, आप तो बोले कि छोटा मोटा मामला, तब जाके हम लोग का एफआईआर दर्ज हुआ। फिर भी हाँ डीएसपी साहब किए थे।
डीएसपी साहब पहल किए थे तुम लोग। अच्छा।
उसके बाद भी फिर डीएसपी साहब को भी कॉल करते, जब जब मेरे भाई को, मेरी बहन को
हेलो।
हाँ।
रास्ता में घेर लेता वो लड़का सब।
सर आप फ़ोन काट दिए।
अभी भी मारपीट
हाँ अभी भी आज से दस रोज़ पहले भी किया है, तीन रोज़ पहले मेरे भाई को भी घेर रखा था।
फ़ोन काट देते तो रिसीव थोड़े करते। हैं?
क्या क्या मतलब?
फ़ोन फ़ोन काट देते रिसीव थोड़े करते।
जब थाना फ़ोन करते तो वहाँ फ़ोन मेरा नहीं रिसीव होता, और जब भी फ़ोन करते तो वो भी बदतमीजी से पेश आते हम
अच्छा वो हम बोले
रखिए फ़ोन।
कौन पेश आते हैं?
लोग के साथ है।
थाना प्रभारी
हाँ थाना
क्या हुआ?
कृष्णकांत मंडल।
जी
रखिए फ़ोन।
क्या बोलते
कृष्णकांत मंडल
फ़ोन क्यों रखे?
हैं?
बोलते कि फ़ोन रखो, फालतू में फ़ोन करती रहती, ये कोई मामला नहीं हुआ, फ़ोन रखो, आज के बाद फ़ोन मत करना, मेरे पास इसका भी प्रूफ है।
हेलो।
हाँ।
सर आप फ़ोन काट दिए।
फ़ोन काट देते तो रिसीव थोड़े करते। हैं?
क्या क्या मतलब?
फ़ोन फ़ोन काट देते रिसीव थोड़े करते।
अच्छा वो हम बोले
रखिए फ़ोन।
क्या हुआ?
रखिए फ़ोन।
फ़ोन क्यों रखे?
दोस्तों, कृष्णकांत मंडल जी के लिए किसी लड़की के छेड़खानी का मामला कोई मामला नहीं है और इसीलिए नहीं है क्योंकि उनके थाना के एएसआई मनोज कुमार चौधरी एक नाबालिग बच्ची के साथ रेप करते थे। जब उनके लिए वो कोई मामला नहीं था तो छेड़छाड़ कैसे कोई मामला हो सकता है दोस्तों? उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद जो हम लोग एक मंथ तक फिर जब केस हुआ तो फिर हम वहाँ डीएसपी के पास भी आए हैं, अभी भी आए हैं।
हम्म,
उसके बाद जब जाके हम लोग यहाँ से भी कोई कारोबार नहीं हुआ तो हम लोग समस्तीपुर गए एसपी के पास।
हाँ,
फिर भी अभी तक हम लोग के साथ कोई अन्याय नहीं मिला। ऊपर से हम लोग पे ही केस कर दिया और धमकी ये दे रहा है कि तुम्हारे पापा को हम रेप केस में फंसा देंगे।
हम्म, अच्छा।
और मेरे पापा सुबह सात बजे निकलते हैं और आठ बजे रात में ही आते हैं, जहाँ पे मेरे पापा काम करते हैं उसके सामने सीसीटीवी कैमरा भी लगा।
हम्म,
मेरे पापा घर पे रहते ही नहीं है, फिर भी झूठा केस में आरोप ये लगाए कि मेरे पापा उसके साथ जाके मतलब मारपीट किए हैं, झूठा केस में फंसाए, जबकि मेरे पापा भी नहीं रहते।
झूठा केस में फंसा दिया जबकि वो थे नहीं।
अब मेरी बहन जो यहाँ जिसका नाम दिया गया है केस में, वो बहन तो यहाँ आती ही नहीं है कभी भी, वो यहाँ रहती ही नहीं है, फिर भी उसका भी नाम दे दिया गया है।
हम्म, अच्छा, इस केस के आईओ बोल रहे थे ना कि कि यहाँ हमको पता है कि केस तुम लोग को हाँ?
हाँ हाँ ये भी बोल रहे थे कि ये हमें पता है कि तुम लोग पे झूठा केस किया गया, इसका भी मेरे पास प्रूफ है।
हम्म, हम्म, हम्म,
फिर भी अब जब वो जान रहे थे कि उसके पास प्रूफ है, हम लोग पे झूठा आरोप है, तो फिर वो केस क्यों, एफआईआर क्यों दर्ज किए, क्यों दर्ज की?
हम्म, हम्म, हम्म,
आज मेरे साथ हुआ, कल आपकी बेटी के साथ होगा तो क्या आप लोग ऐसे ही करिएगा?
हम्म, हम्म, हम्म,
बताइए। हमको सिर्फ कुछ नहीं, बस हम आप लोग की बेटी हैं, बस मेरा इंसाफ करिए। आप लोग पे ही हम छोड़ रहे हैं, हम लोग थाना से कोई इंसाफ नहीं मिला, कम से कम आप लोग तो हम लोग का इंसाफ करवाइए।
हम्म, दोस्तों, महीनों थाना दौड़ने के बाद और दर्जनों सबूत है इस लड़की के पास कि किस तरह से इसका पेटिशन फाड़ के मुंह पे फेंका गया, किस तरह से कुमार भुवन इसके सामने अश्लील भोजपुरी गाना बजाता है जब ये थाना में शिकायत करने जाती है। और हाथ में कपड़ों का अंबार है दोस्तों इस लड़की के पास, और ये कपड़ा जो है ना, इसमें खून लगा हुआ है और ये कपड़ा फटा हुआ कपड़ा है।
ये देखिए।
और दोस्तों ये जो कपड़ा फटा हुआ है, ये यहाँ का कानून व्यवस्था फटा हुआ है दोस्तों। और ये सारा कपड़ा उस दिन का है जब इन लोगों को सड़क पे उल्टा उल्टा के दो लड़का, दो उचक्का, दो आवारा, इन लोगों का कपड़ा उल्टा उल्टा के इनका कपड़ा फाड़ फाड़ के इसकी असमत को रौंद रहा था दोस्त, छेड़खानी कर रहा था दोस्तों। कपड़ा फाड़ा जबरदस्ती करने की कोशिश किया, कपड़ा लेकर के घूम रही है कि शायद कोई पदाधिकारी इनकी बातों को सुन करके इनको न्याय दिलवा दे दोस्त। और मोबाइल में सबूत लेकर के घूम रही है, लेकिन इनका सुनने वाला कोई नहीं है। और थाना प्रभारी कृष्णकांत मंडल कहते हैं, फोन रख। ऐसी इस तरह से बात की जाती है इन बच्चियों के साथ। सोचिए दोस्तों कि एक परिवार में छह सात बहनें हैं और सब डर के साये में घर में पैक रहती है। कॉलेज छूट गया, पढ़ाई छूट गया, स्कूल छूट गया, बाहर निकलना छूट गया, लेकिन यहाँ के पुलिस प्रशासन ने घूस खा करके उल्टे इनके ऊपर ही केस करवा दिया है दोस्तों। बहुत ही शर्मनाक मामला है दोस्तों। दोस्तों ये आपके परिवार की बेटी बहन है और आज आपके सामने इसीलिए आई है क्योंकि कानून से इसको न्याय नहीं मिला दोस्तों। दोस्तों डीएसपी साहब ने अपने स्तर से पूरा प्रयास किया, लेकिन बिका हुआ सिंघिया थाना कुछ सुनने के लिए तैयार नहीं है दोस्त। दोस्तों किस तरह से लड़कियां जिएगी बिहार में और किस तरह से लड़कियां जिएगी रोसड़ा में और किस तरह से लड़कियां बाहर निकलेगी सिंघिया में, जब पुलिस वाला ही रेप करता है, जब पुलिस वाला ही पेटिशन फाड़ के मुंह पे फेंकता है, जब पुलिस वाला ही इनके इज्जत को रौंदने वाले आवारा लड़कों से पैसा लेकर के इन्हीं को फंसाता है दोस्त। दोस्तों वीडियो को शेयर कीजिए और इस परिवार को न्याय दिलवाइए। ये परिवार सिंघिया थाना क्षेत्र के सिवैया का रहने वाला है दोस्त, और काफी शरीफ परिवार है और इनकी शराफत का फायदा इनके बगल के उचक के लोग उठाते हैं। छोटी छोटी बहनें हैं, छोटी छोटी बच्चियां हैं, दिन भर छत पर चढ़ करके इन लोगों का फोटो खींचता है। दोस्तों गरीब परिवार है, घर में ही आंगन में बाथरूम है, ये लोग बाथरूम जाती है उस समय में भी मोबाइल का कैमरा चालू करके रखता है। दोस्तों ये तीन महीना दो महीना हो गया, एक की भी गिरफ्तारी नहीं हुई है दोस्तों, और आज भी इन लोगों को धमकी दिया जाता है। और ये जो छोटा सा बच्चा देख रहे हैं, इसको पकड़ करके थपड़ा दिया गया, मारा गया कि घर में जाकर के बोलो कि अपने बाप बहन को कि केस उठा ले दोस्त। और रोज ये लोग छेड़खानी की शिकार होती है, रोज ये लोग उत्पीड़न की शिकार होती है, रोज डर डर के जीती है, लेकिन इन लोगों का सुनने वाला कोई नहीं है दोस्त। दोस्तों यही बिहार है, अब बिहार में बहार है और नीतीश कुमार है और महिला सुरक्षा का हाल बेहाल।
आपसे निवेदन है कि हम लोग का हम लोग के साथ न्याय किया जाइए। हम लोग मेरा पढ़ाई जा रहा है। हम लोग इंटर इंटर का बीए का एडमिशन नहीं हो पाया है हम लोग का।
कॉलेज नहीं जा पाती हो डर से।
नहीं जा पाते हैं कॉलेज एडमिशन भी नहीं हो पाया है मेरा। आपसे निवेदन करते सच का साथ दीजिए मेरा न्याय कीजिए।
बोलते हुए आंखों में आंसू आ गया है, लब थरथरा गया है और पूरा आंख जो है आंसू से भर गया है दोस्त। ये आंसू नहीं है, ये वो डर है उन गुंडों का दोस्त। और ये डर है सिंघिया थाना के कानून का, छेड़खानी की शिकार लड़कियों पर ही छेड़खानी का केस करवा देता है दोस्त। कुछ कहना है?
सर देखिए हम रोसड़ा में आठ बजे घर से आ जाते हैं रोसड़ा में हम काम करते हैं वहाँ सीसीटीवी कैमरा भी लगा हुआ और वहाँ भी जितना भी दुकानदार आप उससे पूछ लीजिए हम आठ बजे आते हैं आठ बजे रात में जाते हैं तो फिर झूठा में मेरे ऊपर केस दर्ज कर करके चार बजे बोला जो आया मेरे यहाँ उसके आंगन में घुस करके खंती से मारा गया है सर। हम तो रोसड़ा में रहते हैं तो फिर किस समय हम जा कर के खंती से मारे सर?
फंसा दिया आप,
जी जी सर। और मेरा पत मेरा पत्नी और मेरा बेटी वो कहते हैं वो कहते हैं शरीर का पत्नी जो गला में जो है बिजली वाला तार लगा करके वो जो है फंसरी घिस रहा था। ये मेरी बेटी जो है ये ये जो मेरी बेटी है ये यहाँ रहती नहीं है। उसको कहा जाता है उसका कान का बाली लेकर के सर खींच लिया गया है। और मुकदमा जी जी सर मैं बस मेरा हमको इंसाफ
झूठा मुकदमा में फंसा दिया। आप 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 एक बाप होने के नाते कैसा महसूस करते हैं जितनी सारी बच्चियों को लेकर के आपको घर में कैद रहना पड़ता है?
जी वही तो मन के लिए शर्म से हमको मन जाते हैं कहूँ भी जा रहे हैं। सर मेरा न्याय नहीं मिल रहा है हमको न्याय चाहिए सर हम आप लोग से गिनती हमारा न्याय न्याय दिलवा दीजिए। और झूठा
आपको आप, आपको अफसोस हो रहा है कि बेटी लेकर के बिहार में रहना पड़ रहा है और बिहार का कानून न्याय नहीं कर रहा है आपके साथ।
जी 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 सर। जी और हम यही कहेंगे झूठा मेरे ऊपर मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। बार बार पुलिस लोग आते हैं इंस्पेक्टर साहब आते हैं और बार बार हम लोग को डर लगा हुआ है हम लोग के साथ क्या किया जाएगा नहीं किया जाएगा सर हम लोग बहुत जी जी सर जी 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 सर।
प्रताड़ित किया जा रहा है आप लोगों को, प्रताड़ित किया जा रहा है, प्रताड़ित किया जा रहा है। आप, आपकी आपकी बच्ची के साथ छेड़खानी होता है और उल्टे आप ही लोग को प्रताड़ित किया जा रहा है पुलिस के द्वारा, गुंडों के द्वारा।
बस इंसाफ जी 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 सर। जी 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 सर।
हाँ?
बस हम इतना ही कहना चाहते हैं कि हम लोग को न्याय चाहिए। आज हम लोग के साथ हुआ, कल आपके साथ होगा। हमको कुछ नहीं चाहिए, बस आप लोग से हमें हम लोग का न्याय चाहिए। अभी बोले कि मेरे पापा को रेप केस में फंसा देंगे। हम छह बहन हैं, मेरा यही सात साल का एक भाई है। मेरे पापा अकेले सब कुछ कर रहे हैं। बताइए हम लोग कैसे जिएंगे? इससे बेहतर है कि हम लोग आत्महत्या करके मर जाएं। सबसे बेहतर अगर आप लोग को यही चाहते हैं, अगर हम लोग को बचाना चाहते हैं तो हम लोग को न्याय दिलाइए। नहीं अगर आप लोग चाहते हैं कि हम लोग आत्महत्या कर ले, श्रम से जीने से अच्छा है तो हम लोग आत्महत्या कर ले। हम लोग को बस न्याय चाहिए, इससे बेहतर हम कुछ नहीं चाहते।
रोज रोज की जिल्लत भरी जिंदगी से अच्छा है कि मर जाए।
मर जाए।
हम्म?
अगर हम लोग को कोई इंसाफ नहीं मिलेगा, न्याय नहीं मिलेगा तो हम लोग खुदकुशी कर लेंगे।
रोज थाना मारता है, रोज छेड़खानी, रोज फोटो खींचता है।
हाँ रोज हमें जी हमेशा।
हम्म? क्या बोलता है?
बोलता है कि अभी क्या किए हैं, अभी देखते जाओ ना क्या सब हो रहा है, पुलिस तो मेरी मुट्ठी में है, हम चाहे तो कुछ भी कर सकते तुम लोग के साथ, कुछ भी। इससे इतना हम खुल के बता चुके आप लोग सोच सकते हैं एक बेटी एक बहन के लिए कितनी बड़ी बात है। बताइए, बोलने में इतना शर्म आ रहा है। तो अगर आप लोग की बेटी के साथ होता तो क्या आप लोग चुप बैठते? नहीं ना, तो हम लोग के साथ इंसाफ करिए, बस इंसाफ ही चाहिए हम लोगों को।